हेलो दोस्तों, इस वीडियो में जो है बताने वाला हूँ कि अगर आप जो है SAUDI Arabia में रहते हैं तो आप अपना Border Number जो है कैसे मालूम कर सकते हो, Border Number कैसे आप निकाल सकते हो। चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ।
तो आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम को ओपन करना है। ओपन होने के बाद जो है सर्च पे क्लिक कर देना है और सर्च बार में आपको लिखना है check check my border border number. आपको कुछ इस तरीके से लिखने के बाद जो है आपको सर्च कर देना है। और जैसे आप सर्च करेंगे तो फर्स्ट वाली जो वेबसाइट है केरी Border Number, तो इसी को आपको ओपन कर लेना है क्लिक करके। इस वेबसाइट का जो है लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप वेबसाइट को ओपन करते हैं तो आपको नीचे आ जाना है और आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है नॉन जी सी सी सिटीजन्स। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन होने के बाद जो है आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद जो है यहाँ पे आपको लिख के मिलेगा वीज़ा नंबर और वीज़ा इशू डेट। तो जो आपके पासपोर्ट पे वीज़ा लगा हुआ है उस पे जो है वीज़ा नंबर देखने को मिल जाएगा और किस डेट का जो है ना आपका वीज़ा लगा है उस डेट को यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे कि मैं वीज़ा नंबर चलिए डाल, अब आप वीज़ा नंबर डाल देते हो ना तो सबसे पहले आपको इंग्लिश कैलेंडर को सेलेक्ट कर लेना है और वीज़ा इशू डेट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है ना डेट सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सा महीना है, कौन सा तारीख है, आपको वीज़ा का डेट सही डाल देना है। मैं ऐसे डाल देता हूँ, चलिए ऐसे सेलेक्ट कर देता हूँ और ओके कर देते हैं, सही है। उसके बाद जो है जैसे कि यहाँ पे चार दस दो हज़ार तेईस मैंने कर रखा हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे इमेजेस कोड, तो जो इमेजेस कोड है आपको यहाँ पे डाल देना है, जैसे कि यह है थ्री डबल फोर टू। उसके बाद जो है यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो पूरा जो है डिटेल देखने को मिल जाएगा। अभी दोस्तों क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि मैं जो है ना अपना पुराना जो है वीज़ा नंबर डाल रहा हूँ, इसीलिए डिटेल देखने को नहीं मिलता है। जैसे आप अपना वीज़ा नंबर और वीज़ा का डेट सही डालते हो तो आपको Border Number देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, क्योंकि मेरे पास नया जो है वीज़ा नंबर नहीं है, इसीलिए यहाँ पे ऐसा देखने को आ रहा है।